मध्य प्रदेश में मंत्रियों के आलीशान बंगलों की साज सज्जा पर कमलनाथ की कंगली सरकार ने करोड़ों रुपए फिजूल फूंक डाले हैं, लेकिन गरीबों को सरकार ने उनके हाल पर ही छोड़ दिया है। यह खबर PWD/Minister Sajjan Singh Verma को समर्पित है। मंत्री जी, देख लीजिए आपके देवास का हाल। वहां के गरीब किसान भी आपकी सरकार की तरह दो तारों के सहारे लटके हैं कि सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। यह खबर MP के लोक निर्माण मंत्री सज्जन सिंह वर्मा के लिए है। सज्जन सिंह वर्मा ने अपने भोपाल के सरकारी बंगले की साज सज्जा पर इतने रुपए खर्च कर लिए कि जितने में एक नया मकान आ जाता। मंत्री सज्जन सिंह वर्मा, आप जितना बोलते हैं उतना काम अपने इलाके में कर रहे होते तो पूरा देवास इलाका स्वर्ग हो जाता और कुछ गरीब गुरबों को तारों पर लटक कर अपने खेतों तक नहीं जाना पड़ता। यह तस्वीर मध्य प्रदेश की हकीकत बयां करने के लिए पर्याप्त है। देवास आपका इलाका है और वहां के ये हाल बताते हैं कि वहां विकास कैसे हुआ है। दुर्दशा के ये चित्र नेताओं की नेतागिरी इस इलाके में कैसी है, इसका जीता जागता सबूत है। आप कह सकते हैं हमारी सरकार को तो सिर्फ छह महीने हुए हैं, लेकिन कुछ करके दिखाना हो तो छह महीने भी बहुत होते हैं। और आप तो लंबे अरसे से इस इलाके के नेता हैं। आपके राज में अपनी जान जोखिम में डालकर ये किसान और उनके परिवार नदी पार करते हैं। किसान खेती करने के लिए रस्सी और तारों के सहारे जान जोखिम में डालकर इस बहते पानी पर इस पार से उस पार होते हैं। मंत्री जी, यह आपके विधानसभा सोनकच्छ की ग्राम पंचायत बेराखेड़ी और ग्राम पंचायत पटाडिया ताज के किसान हैं, लेकिन आपको इनकी परेशानी से क्या, आपकी नेतागिरी तो चल रही है ना। भाड़ में जाए गरीब किसान। यहाँ के लोग हर जगह दस्तक देने के बाद पंचायत से भी लिखा पढ़ी करके सरकार के पास भिजवा चुके हैं, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं है।
नहीं, वो समस्या हमने तो हमारे पंचायत द्वारा लिख के दिया है, आगे जनपद में पहुंचाया उसको।
अच्छा। अच्छा, इसका ठहराव प्रस्ताव हुआ है कभी?
अब ठहराव ठहराव प्रस्ताव हुआ ना पंचायत से। कारण क्या हुआ, आगे एस्टिमेट नहीं रहता है ना पंचायत में, वो बड़ा पुल पुलिया बनाना पड़ता है, पंचायत के पास इतना पेमेंट देते नहीं है वो। परेशानी क्या, वो निकलने की समस्या, लेडीज उनसे निकलाता ही नहीं वहाँ पे, कैसे निकले सब समस्या हर आदमी को।
आप देख रहे हो। अच्छा, कल को कोई अगर गिरता है।
इस विषय पर जो पुल नदी है वहाँ पे वहाँ पर पुल बनना चाहिए। शासन को उस ओर ध्यान देना चाहिए क्योंकि गाँव खेत पर जाने के लिए महिला और बच्चे साथ में जाते हैं जिससे कभी भी कुछ बड़ा हादसा हो सकता है इसलिए शासन को वहाँ पर कुछ पुल बनाना चाहिए। हमारे द्वारा पंचायत में ठहराव प्रस्ताव जो मीटिंग रहती है उसमें ठहराव प्रस्ताव बना के भेज दिया था लेकिन उस ओर वो अब ज, ये जिला जनपद की ज़िम्मेदारी है अगर उन्होंने को ध्यान देना चाहिए हमारे द्वारा वहाँ पर अवगत करवा दिया था।
नहीं, सरकार जो हमारे द्वारा जो था ठहराव प्रस्ताव लेके हमने भेज दिया था, लेकिन वो आगे अब जनपद के ऊपर है।
Sajjan Singh Verma, इन गरीब गुरबों की भी सुन लीजिए या फिर इंतजार कीजिए यहाँ कोई बड़ा हादसा होने का, क्योंकि जब आप अपने आलीशान बंगलों में बैठकर बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, उस समय आपके इलाके के ये लोग पेट पालने के लिए जान की बाजी लगाकर इन तारों और रस्सी के रास्तों से सफर करते हैं। इन किसान परिवारों के लिए तो ऐसे में बारिश जिंदगी की किसी जंग से कम नहीं होती। इस रास्ते का एक सिरा एक खंबे से तो दूसरा सिरा एक पेड़ से बंधा है। मंत्री जी, आप वाकई में अपनी प्रजा के हितैषी हैं तो इन हवा में झूलते लोगों के लिए कोई पुख्ता इंतजाम कीजिए। वैसे आपके इलाके के इस किस्से से आपकी सरकार का हाल भी बयां होता है, जिसका एक सिरा निर्दलियों से बंधा है तो दूसरा सपा बसपा में। ऐसे में सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी।
आप देख रहे हैं दखल NEWS.